हाँ जी बेटा देखिए, हमारा टॉपिक चल रहा था gross annual value. Gross annual value बेटा होता है earning capacity of the house. ध्यान से सुनिएगा, अर्निंग कैपेसिटी। मैं फिर से एग्जांपल दोबारा से ले रहा हूँ। अर्निंग कैपेसिटी ऑफ हाउस, कि आपका जो मकान है वो कितने रुपए कमाने की क्षमता रखता है, ठीक है जी। वास्तव में कितना कमाया, ठीक है, वो एक सेपरेट इश्यू है, बट हम यहाँ पर बात कर रहे हैं अर्निंग कैपेसिटी कि आपने जो मकान किराएदार को किराए पर दिया हुआ है वो कितने रुपए कमाने की क्षमता रखता है। अब ध्यान से सुनिए, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ फिर से। हमने अपने एग्जाम्पल में ओनर किसको लिया था बेटा? सचिन को, ठीक है। सचिन एक मकान का ओनर है। सचिन ने अपना कोई मकान, हाँ जी बेटा, किसको let out किया हुआ है? अजय को, ठीक है। अजय कौन है? अजय तो इसका फ्रेंड है या कोई रिलेटिव है। तो रिलेटिव होने की वजह से अजय सचिन ने इससे किराया बेटा दस हजार पर मंथ लिया, एक्चुअल रेंट, ठीक है जी। तो एक्चुअल रेंट बेटा कितना हो गया? पूरे साल का एक लाख बीस हजार रुपये किराया हो गया, ठीक है। ये वो किराया है जो सचिन वास्तव में अजय से चार्ज कर रहा है, जबकि सचिन के मकान का गवर्नमेंट के अनुसार एक्सपेक्टेड रेंट वो कितना बनता है? एक्सपेक्टेड रेंट बेटा बनता है डेढ़ लाख, ठीक है जी। सचिन वास्तव में किराया ले रहा है एक बीस, जबकि गवर्नमेंट के अनुसार सचिन के मकान का किराया डेढ़ लाख रुपए होना चाहिए, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या कहती है सचिन को, भाई आपने किराया चाहे एक बीस लिया हो, आपने किराया कम इसलिए लिया क्योंकि अजय तो आपका रिलेटिव है, बट किराया आपके मकान का डेढ़ लाख बनता है, ठीक है। तो गवर्नमेंट कहती है कि हमारा तो नुकसान हो गया यहाँ पे, हमारे को जो टैक्स एक लाख बीस हजार, एक लाख डेढ़, अ, पचास हजार पे मिलना चाहिए था, वो हम एक बीस पे क्यों ले, ठीक है। तो गवर्नमेंट कहती है कि मैं तो जो किराया, अ, मैं जो टैक्स लूँगी, Income Tax डिपार्टमेंट क्या कहता है, मैं जो टैक्स लूँगा वो डेढ़ लाख पे ही लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये डेढ़ लाख रुपए बेटा मुझे बताओ, ये वास्तविक आय है या काल्पनिक आय है? ये इमेजिनरी इनकम है, एक्चुअल इनकम है? एक्चुअल इनकम तो ये है, एक्चुअल इनकम तो बेटा है एक बीस। ये कैसी इनकम है? ये बेटा नोशनल इनकम है। तो हाउस प्रॉपर्टी हेड बेटा एक ऐसा हेड है जिसमें वास्तविक आय पर, हाँ जी बेटा ध्यान से सुनना, हाउस प्रॉपर्टी हेड एकमात्र ऐसा हेड है जिसमें वास्तविक आय की बजाय टैक्स किस पे कैलकुलेट किया जाता है? हाँ जी बेटा, नोशनल इनकम पे।
ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ मैं बेटा लिख दूँ, यहाँ पे बेटा मैं लिख देता हूँ नोशनल इनकम या earning capacity of the house. हाँ, ऐसा नहीं है कि हमेशा इमेजिनरी इनकम पे ही टैक्स लगता है, कई बार वास्तविक इनकम पे भी लग सकता है। मान लो वास्तविक इनकम बेटा ज़्यादा होती, वास्तविक किराया ज़्यादा होता, वास्तविक किराया अगर एक लाख बीस हज़ार की बजाय बेटा एक अस्सी है, वास्तविक किराया अगर एक अस्सी है और एक्सपेक्टेड रेंट कितना है डेढ़ लाख, फिर गवर्नमेंट टैक्स कितने पे लेगी? हाँ जी बेटा, अगर वास्तविक किराया एक अस्सी है और एक्सपेक्टेड रेंट एक पचास है तो उस केस में गवर्नमेंट कहती है मैं जो टैक्स लूँगी वो एक अस्सी पे लूँगी। ठीक है, तो कहने का मतलब कई बार, कई बार तो बेटा जो टैक्स है इस हेड में वो वास्तविक इनकम पे लगेगा और कई बार इस हेड के अंदर जो टैक्स लगेगा वो काल्पनिक आय पे लगेगा। ठीक है, अगर काल्पनिक आय वास्तविक किराए से ज़्यादा है तो काल्पनिक आय पे टैक्स लगेगा, और यदि वास्तविक किराया काल्पनिक आय से ज़्यादा है तो बेटा फिर वास्तविक किराए पे टैक्स लग जाएगा। ठीक है, हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो, विच एवर इज हायर। हाँ जी बेटा देखिए, तो यहाँ पे पढ़ते हैं क्या लिखता है Gross Annual Value के बारे में। हाँ जी बेटा, gross annual value most important factor as calculation of income from house property depends upon it. हमारा जो हाउस प्रॉपर्टी हेड है वो पूरी तरह से किस पे डिपेंड है? Gross Annual Value पे। हाँ जी बेटा, दूसरी बात क्या लिखता है, Gross Annual Value निकालते समय कितने फैक्टर को कंसीडर किया जाता है? हाँ जी बेटा, दो फैक्टर को, एक एक्चुअल रेंट को और एक बेटा एक्सपेक्टेड रेंट को। एक्सपेक्टेड रेंट बेटा आप, आपको मैं बता चुका हूँ, एक्सपेक्टेड रेंट निकालते हुए कितने फैक्टर को कंसीडर किया जाता है। एक्सपेक्टेड रेंट निकालते हुए तीन फैक्टर कंसीडर किए जाते हैं, एक फेयर रेंटल वैल्यू, एक म्युनिसिपल रेंटल वैल्यू और एक स्टैंडर्ड रेंट। ठीक है, इन तीनों की तुलना करके, या हो सकता है स्टैंडर्ड रेंट ना दे रखा हो तो इन दोनों, पहले दोनों की तुलना करके हम एक्सपेक्टेड रेंट निकाल लेंगे और उसके बाद उसकी तुलना फिर किससे करेंगे, एक्चुअल रेंट से। हाँ जी बेटा, अब क्वेश्चन अराइज ये होता है कि Gross Annual Value बेटा कैसे निकालते हैं। हाँ जी बेटा देखिएगा, Gross Annual Value बेटा कैलकुलेट करने का तरीका क्या रहेगा, उसके लिए सबसे पहले मैं ले रहा हूँ लेट आउट प्रॉपर्टी, ऐसी प्रॉपर्टी जो किराए पे दी हुई है। किराए पे बेटा चाहे वो किस पर्पज़ के लिए किराए पर दी हुई, रेजिडेंशियल पर्पज़ के लिए चाहे कॉमर्शियल पर्पज़ के लिए।
हाँ जी बेटा, चाहे आपने कोई अपनी दुकान लेट आउट की हो, चाहे मकान लेट आउट किया हो, दोनों ही केस में Gross Annual Value निकालने का जो प्रोसीजर है वो सेम है। ठीक है। हाँ जी बेटा, देखिए ये बेटा हमारा फॉर्मेट है लेट आउट प्रॉपर्टी की, हाउस प्रॉपर्टी की टैक्सेबल इनकम कैसे निकालते हैं। अभी मैं सिर्फ टाइप नंबर बेटा वन ले रहा हूँ, केस वन। यहाँ पे बेटा मैं लिख देता हूँ type number one, type number one है ये taxable income of let out property. हाँ जी बेटा, ऐसी प्रॉपर्टी जो लेट आउट की हुई है, किराए पर दी हुई है, वो बेटा कमर्शियल प्रॉपर्टी भी हो सकती है और रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी भी हो सकती है। अब सुनिएगा ध्यान से, उसका फॉर्मेट क्या है। सबसे पहले बेटा हमें Gross Annual Value निकालनी है। Gross Annual Value निकालने के बाद म्युनिसिपल टैक्स, अनरियलाइज रेंट, उसके बाद बेटा इन दोनों को लेस करके नेट एनुअल वैल्यू आएगी। और नेट एनुअल वैल्यू आने के बाद बेटा दो डिडक्शंस हैं under section 24, standard deduction under section 24 and interest on loan. ये सब कुछ करने के बाद बेटा लास्ट में आपकी टैक्सेबल इनकम आ जाएगी हाउस प्रॉपर्टी की। तो ये पूरा फॉर्मेट, इसके अंदर जितनी भी बातें हैं वो सारी बेटा हमने करनी है डिस्कस वन बाय वन। तो सबसे पहले आज, आज जो हम चर्चा करेंगे सिर्फ और सिर्फ किसके बारे में, Gross Annual Value के बारे में। आज बेटा मेरी कोशिश रहेगी Gross Annual Value को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। कल फिर हम बात करेंगे म्युनिसिपल टैक्स, अनरियलाइज रेंट के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हाँ जी बेटा, Gross Annual Value कैसे कैलकुलेट करते हैं। Gross Annual Value को कैलकुलेट करने के लिए बेटा मैं आपको सेवन केसेस बताऊंगा, सिक्स टू सेवन केसेस है मेरे पास अलग अलग सिचुएशन में। Gross Annual Value बेटा कैसे निकालते हैं वो डिस्कस करते हैं। चलिए हाँ जी बेटा, देखिए सबसे पहला केस। हाँ जी बेटा, सबसे पहला केस बेटा क्या है सुनिए। हाँ जी बेटा, केस नंबर वन में क्या कहता है, ये बेटा कोई मकान है, ठीक है, मान लेते हैं सचिन इसका ओनर है, और ये मकान बेटा फुल ईयर, पूरा साल लेट आउट किया हुआ है, let out for the full year, पूरा साल ये मकान किराए पर दिया हुआ था। नो वैकेंसी, नो वैकेंसी का मतलब साल के दौरान, यहाँ पे बेटा वैकेंसी का मतलब ये जॉब वैकेंसी से नहीं है, वैकेंसी का मतलब है पूरा मकान पूरा साल किराए पर था, खाली नहीं रहा। वैकेंसी का मतलब है वैकेंट पीरियड, यानी कि पूरा का पूरा मकान बारह के बारह महीने किराए पर था साल में, बेटा ये कुछ समय खाली नहीं रहा, ठीक है।
ठीक है, आगे मैं लूँगा साल में कोई मकान दो दो महीने खाली रहा या कोई मकान एक महीना खाली रहा, बट ये जो ये मकान है ये पूरा साल बेटा ऑक्यूपाइड था। ठीक है, और तीसरी बात है no unrealised rent. Unrealised rent का मतलब होता है बेटा जो किराया किराएदार से वसूल नहीं हो पाया। मैंने किसी को मकान किराए पर दिया हुआ है और वो मेरा किराया देने से इनकार कर दे, यानी कि मेरा किराया क्या हो गया, बेड डेट्स हो गया, उसको अनरियलाइज रेंट बोलते हैं। बट अभी मैं ये मान के चल रहा हूँ कि किराएदार मेरा बढ़िया वाला किराएदार है और जितना किराया बनता था उसने मेरा सारा का सारा किराया दे दिया। ठीक है, तो पहली सिचुएशन क्या है, मकान पूरा साल किराए पर दिया गया, मकान, हाँ जी बेटा, no vacancy during the year, और तीसरी बात नो अनरियलाइज रेंट। तो ऐसी सिचुएशन में बेटा क्या करेंगे, सुनिएगा ध्यान से। ऐसी सिचुएशन में बेटा Gross Annual Value निकालने के लिए सिंपल सा रूल है, दोनों चीज़ों की बेटा तुलना कर लेना, एक तो एक्चुअल रेंट, हाँ जी बेटा, और एक expected rent, which average higher, जो भी दोनों में हायर होगा will be gross annual value, वो बेटा हमारी Gross Annual Value हो जाएगी। ठीक है जी, एक्चुअल रेंट और एक्सपेक्टेड रेंट दोनों में बेटा जो भी अमाउंट ज़्यादा हो उसको हम Gross Annual Value कहेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल, एक बेटा मैं एग्जांपल लेता हूँ अपनी तरफ से। हाँ जी बेटा देखिए, फॉर एग्जांपल, हाँ जी बेटा, मान लेते हैं इस मकान की, ये जो मकान लेट आउट किया हुआ है इसका पूरे साल का जो किराया है एक्चुअल रेंट, एक्चुअल रेंट बेटा मान लेते हैं ढाई लाख रुपये है या दो चालीस है। चलो जी, म्यूनिसिपल वैल्यू, म्यूनिसिपल वैल्यू बेटा दो लाख है। हाँ जी, fair rent, fair rental value, fair rental value बेटा मान लेते हैं दो तीस है, और स्टैंडर्ड रेंट, स्टैंडर्ड रेंट बेटा एक नब्बे है। ठीक है, तो कैसे करना है आपको, सबसे पहले बेटा आप एक्सपेक्टेड रेंट निकाल लो। एक्सपेक्टेड रेंट निकालने के लिए थोड़ी देर के लिए एक्चुअल रेंट को भूल जाओ। एक्सपेक्टेड रेंट निकालने के लिए ये तीन फैक्टर काम आएँगे। ठीक है, तो पहले फर्स्ट स्टेप क्या होता है, फर्स्ट स्टेप होता है म्यूनिसिपल वैल्यू और किसकी तुलना करना, फेयर रेंट, इन दोनों की तुलना करो। हाँ जी बेटा, पहला स्टेप क्या बनेगा, म्यूनिसिपल वैल्यू और fair rent, which average higher, जो दोनों में हायर है वो निकाल लो। हाँ जी बेटा, दोनों में हायर है टू थर्टी। हाँ जी बेटा, ये अब इस टू थर्टी की तुलना, ये जो अमाउंट आया इसकी तुलना स्टैंडर्ड रेंट से करेंगे। हाँ जी बेटा, विच एवरेज लेस। हाँ जी, सेकंड स्टेप क्या बनेगा, सेकंड स्टेप बेटा बनेगा टू थर्टी और one ninety standard rent, which average less. तो इन दोनों में बेटा जो लेस है वो कौन सा अमाउंट आ गया, वन नाइन्टी। वन नाइन्टी क्या आया है, वन नाइन्टी को बेटा हम नाम किस चीज़ का देंगे, एक्सपेक्टेड रेंट।
वन लाख नाइन्टी थाउजेंड बेटा फिगर जो आई है दैट इज एक्सपेक्टेड रेंट। ठीक है, अब एक्सपेक्टेड रेंट की तुलना किससे करोगे? एक्सपेक्टेड रेंट की बेटा तुलना किससे होगी बताओ? एक्चुअल रेंट के साथ। ठीक है, और विच एवरेज हायर, दोनों में हायर देख लो, एक नब्बे और दो चालीस में कौन सा हायर है? हाँ जी बेटा, एक नब्बे और दो चालीस में हायर अमाउंट आ गया दो चालीस। हाँ जी बेटा, तो मैं लिख देता हूँ, लो बेटा दो लाख चालीस हज़ार रुपये। ये दो लाख चालीस हज़ार क्या आ गई? ये बेटा हमारी Gross Annual Value आ गई। हाँ जी बेटा बताइए, क्लियर है? चलो बेटा आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बेटा, ये बेटा हमारा केस नंबर वन हो गया जी। अब आ जाओ बेटा केस नंबर टू पे। हाँ जी बेटा, पहले बेटा केस नंबर वन का सम कीजिए आप जल्दी से। हाँ जी बेटा, देखो कैसे करेंगे। वेरी गुड, सभी बच्चों के रिप्लाई आ रहे हैं। सबसे पहले बेटा आपने को क्या करना है, देखो। हाँ जी बेटा, दोबारा से समझ लीजिए एक बार। इन दोनों का बेटा कंपैरिजन करेंगे हम, म्यूनिसिपल रेंटल वैल्यू और fair rental value, which average higher. One lakh, one lakh को बेटा कंपेयर करेंगे सेवेंटी थाउजेंड के साथ। हाँ जी बेटा, विच एवरेज लेस, जो भी दोनों में लेस होगा। ये बेटा हमारा सत्तर हज़ार आ गया। ठीक है, सत्तर हज़ार क्या आ गया, एक्सपेक्टेड रेंट। अब एक्सपेक्टेड रेंट की तुलना किससे होगी, एक्चुअल रेंट। एक्चुअल रेंट का एक नाम और भी बताया था, एक्चुअल रेंट का बेटा एक नाम और क्या था बताओ? एक्चुअल रेंट का बेटा ये नाम भी है डी फैक्टो रेंट। ठीक है जी, पेपर में ध्यान रखना, एक्चुअल रेंट की जगह डी फैक्टो रेंट भी आ सकता है। तो इन दोनों की तुलना करो। हाँ जी बेटा, एक लाख बीस हजार पे हमारी क्या आ जाएगी, Gross Annual Value. हाँ जी बेटा, अब आ जाइए हाउस बी पे। हाउस बी में बेटा कैसे करेंगे, सबसे पहले इन दोनों का कंपैरिजन कीजिए, एट्टी थाउजेंड और वन लाख का। हाँ जी बेटा, वन लाख आ गया, विच एवरेज हायर। फिर वन लाख की तुलना करो बेटा वन ट्वेंटी से, इन दोनों का कंपैरिजन कीजिए, which average less, which average less बेटा वन लाख आ गया। ये हमारी क्या आ गई, एक्सपेक्टेड रेंट।
ठीक है, एक्सपेक्टेड रेंट का मतलब जितना गवर्नमेंट उम्मीद करती है मकान के मालिक से कि उसको किराया लेना चाहिए, और वास्तव में उसने कितना लिया, वास्तव में किराया उसने लिया नब्बे हज़ार, और गवर्नमेंट को के हिसाब से लेना कितना चाहिए था, एक लाख। तो गवर्नमेंट Gross Annual Value किसको ट्रीट करेगी? हाँ जी बेटा, वन लाख को, विच एवरेज हायर, तो Gross Annual Value आ जाएगी। ठीक है, अगर बेटा गवर्नमेंट इसको नब्बे हज़ार को ग्रॉस वैल्यू ले ले तो गवर्नमेंट को दस हज़ार रुपये के ऊपर टैक्स का नुकसान हो जाएगा ना। गवर्नमेंट कहती है मैं तो जो हायर अमाउंट है एक्सपेक्टेड रेंट एक लाख पे टैक्स लूँगी, तो Gross Annual Value जो मकान की अर्निंग है वो एक लाख रुपए मानी जाएगी, ना कि नब्बे हज़ार। और यहाँ पे उल्टा था, यहाँ पे गवर्नमेंट उम्मीद कर रही थी भाई सत्तर हज़ार रुपये किराया लेना चाहिए और मकान का मालिक ज़्यादा किराया ले रहा है, तो यहाँ पे गवर्नमेंट कहती है जी मैं एक बीस पे ही टैक्स लूँगी, क्योंकि वास्तव में आप एक बीस, ठीक है, देख लो गवर्नमेंट कितनी सियानी है। यहाँ पे गवर्नमेंट एक बीस पे टैक्स लेगी जो वास्तव में किराया ले रहे हो आप, और यहाँ पे वास्तव में तो आप किराया ले रहे हो नब्बे हज़ार, फिर भी गवर्नमेंट टैक्स आपसे एक लाख पे लेगी। ठीक है, तो ये बेटा Income Tax डिपार्टमेंट के रूल्स हैं, अपने फेवर में ज़्यादा सरकारी, अ, जो रिवेन्यू कह लो, गवर्नमेंट रिवेन्यू कलेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने ये प्रोविजंस बनाए हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बेटा, ये हो गया हमारा। हाँ जी बेटा, हाँ जी बेटा, सेकंड केस पे आ जाइए। सेकंड केस बेटा ध्यान से समझिएगा, थोड़ा सा टेक्निकल केस है। क्या सिचुएशन है इसमें? हाँ जी बेटा देखिए, इसमें क्या कहता है, मकान तो किराए पर दिया हुआ है, लेट आउट है, vacant for part of the year, मकान में कुछ समय वो मकान खाली भी रहा है, जो मकान किराए पे दिया हुआ था बेटा वो कुछ पीरियड के लिए वैकेंट रहा है, और नो अनरियलाइज रेंट, बट जितने महीने भी वो किराए पर रहा, जितने महीने भी वो मकान प्रीवियस ईयर में किराए पर रहा, उतने महीने का किराया किराएदार ने बेटा दे दिया, उसने किराया देने से इनकार नहीं किया, यानी कि कोई किराया बैड डेट्स नहीं हुआ। नो अनरियलाइज रेंट का मतलब नो बैड डेट्स। हाँ जी बेटा, जितना किराया मकान के मालिक को मिलना चाहिए था वो सारा उसको रिकवर हो गया। चलिए अब बेटा इसका एग्जाम्पल लेते हैं, ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है। एक मिनट बेटा वेट कीजिए।
हाँ जी बेटा, देखिए ऐसी सिचुएशन में बेटा आपको क्या करना है। सबसे पहला स्टेप, इसमें मैं स्टेप्स लिखवा रहा हूँ। सबसे पहला स्टेप बेटा क्या रहेगा, सबसे पहले आपको बेटा एक्चुअल रेंट निकाल लेना है। कैलकुलेट, एक तो बेटा एक्सपेक्टेड रेंट निकाल लेंगे, expected rent of the property, सबसे पहले उस प्रॉपर्टी का एक्सपेक्टेड रेंट निकाल लेना। सेकंड नंबर पे बेटा क्या करना है, एक्सपेक्टेड रेंट निकालने के बाद कैलकुलेट एक्चुअल रेंट, वास्तविक किराया निकाल लेना। वास्तविक किराया ध्यान रखना सिर्फ लेट आउट पीरियड का निकालना है, जितने महीने मकान किराए पर था, जितने महीने मकान खाली रहा, हाँ जी बेटा उसका किराया नहीं लेना, क्योंकि किराया उस पीरियड का आया ही नहीं तो लेंगे क्यों। तो एक्चुअल रेंट हमने सिर्फ कौन से पीरियड का लेना है, लेट आउट पीरियड का। एक्सपेक्टेड रेंट ऑफ प्रॉपर्टी, हाँ जी बेटा ये जो निकालेंगे एक्सपेक्टेड रेंट, ये फुल ईयर का निकालेंगे बेटा, ये पूरे साल का। जैसे मान लीजिए मकान दस महीने किराए पे था, दो महीने खाली था, तो एक्चुअल रेंट तो टेन मंथ्स का लेंगे और एक्सपेक्टेड रेंट पूरे बारह महीने का निकालना है। Expected rent of the property full year का निकालोगे और एक्चुअल रेंट बेटा लेट आउट पीरियड का। फिर आपको क्या करना है, फिर इन दोनों की कंपैरिजन करना है, compare expected rent and actual rent, दोनों की बेटा तुलना करनी है, ठीक है। अब दोनों की जब तुलना करोगे, हाँ जी बेटा, तो पहला केस ये आ सकता है, यदि एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से ज़्यादा है, हाँ जी बेटा, यदि एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से ज़्यादा है। दूसरा केस ये हो सकता है एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है। तो पहले बेटा मैं फर्स्ट केस ले रहा हूँ, अगर एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से ज़्यादा हो तो क्या करेंगे इस सिचुएशन में, gross annual value will be considered actual rent. हाँ जी बेटा, gross annual value actual rent हो जाएगी। यदि एक्चुअल रेंट, हाँ जी बेटा यहाँ ध्यान से समझना, यदि एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है तो फिर बेटा दो बातें देखनी है। आपने ये देखना है कि एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से जो कम है उसका कारण क्या है, उसका कारण कहीं वैकेंसी तो नहीं है, ड्यू टू वैकेंसी। हाँ जी बेटा, इस सिचुएशन में ये देखना है कि एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है और उसके पीछे कारण क्या है, वैकेंसी है। और दूसरा बेटा नॉट ड्यू टू वैकेंसी, Not due to vacancy का मतलब मकान के खाली रहने की वजह से नहीं है, किसी दूसरे फैक्टर की वजह से है, ठीक है। नॉट ड्यू टू वैकेंसी ये कैसे चेक करते हैं वो मैं बताऊंगा। तो आपको ये देखना है कि एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से अगर कम है तो उसके पीछे रीज़न क्या है। अगर रीज़न क्या हो, रीज़न बेटा वैकेंसी हो, ठीक है, तो उस केस में आपने क्या करना है, उस केस में बेटा Gross Annual Value actual rent को बेटा कंसीडर करेंगे। Gross Annual Value will be actual rent. और यदि बेटा नॉट ड्यू टू वैकेंसी है, किसी और फैक्टर की वजह से है, तो इस सिचुएशन में एक्सपेक्टेड रेंट को, हाँ जी बेटा, इस सिचुएशन में एक्सपेक्टेड रेंट को Gross Annual Value कंसीडर करेंगे, ठीक है। हाँ जी बेटा बताइए, अभी एग्जाम्पल से बेटा समझ में आएगा आपको, ये पॉइंट एग्जाम्पल से समझ में आएगा। हाँ जी बेटा देखिए इसका सम ले लेते हैं हम। हाँ जी बेटा पढ़ो इस सम को, देखो क्या कहता है। Determine the Gross Annual Value in the following cases. हाँ जी बेटा, सबसे पहले आपको एक्सपेक्टेड रेंट दिया हुआ है। एक्सपेक्टेड रेंट बेटा कैलकुलेट करके दिया हुआ है, आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाउस लेट आउट, मकान कितने रुपए किराए पे दिया हुआ है बेटा, टेन थाउजेंड पर मंथ, ये एक्चुअल रेंट दिया हुआ है, मकान का वास्तविक किराया पर मंथ। चलो जी, house remain vacant for, house बेटा एक महीना खाली रहा, सेकंड केस में तीन महीने खाली रहा, और थर्ड केस बेटा ये है। तो मैं वन बाय वन तीनों केस ही ले रहा हूँ, पहले रहा हूँ, ले ले रहा हूँ मैं केस नंबर ए, ठीक है। इसमें बेटा क्या करना है देखिए, सबसे पहले फर्स्ट स्टेप बेटा क्या बताया था आपको, फर्स्ट स्टेप मैंने बताया था एक्सपेक्टेड रेंट। एक्सपेक्टेड रेंट तो कैलकुलेट करने की बेटा जरूरत ही नहीं पड़ी हमें, क्वेश्चन में ही गिवन है। हाँ जी बेटा, सेकंड केस में फिर एक्चुअल रेंट, एक्चुअल रेंट बेटा ले लीजिए दस हज़ार पर मंथ है, और मकान बेटा साल में प्रीवियस ईयर में एक महीना खाली रहा, एक महीना खाली रहा तो कितने महीने किराए पे था, ग्यारह महीने किराए पे था, ये बेटा एक्चुअल रेंट हो गया एक लाख दस हज़ार पे एक्चुअल रेंट। हाँ जी बेटा, अब जरा दोनों की तुलना करो, एक्सपेक्टेड रेंट और एक्चुअल रेंट। एक्चुअल रेंट ध्यान रखना लेट आउट पीरियड का ही लेना है। हाँ जी बेटा, अब मुझे बताओ यहाँ पे कौन सी सिचुएशन है, जो चार्ट में मैंने सिचुएशन बताई थी पहले, एक्चुअल रेंट यहाँ एक्सपेक्टेड रेंट से बेटा क्या है, ज़्यादा है।
और अगर एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से ज़्यादा हो तो मैंने आपको लिखवाया Gross Annual Value क्या होगी, एक्चुअल रेंट। ठीक है, लो जी ये फर्स्ट केस का आंसर आ गया। हाँ जी बेटा, अब आ जाइए केस नंबर बी पे। हाँ जी बेटा, केस बी, केस बी में बेटा क्या करना है, फिर से लिखो एक्सपेक्टेड रेंट। एक्सपेक्टेड रेंट बेटा कितना है, वन लाख। हाँ जी बेटा, एक्चुअल रेंट, एक्चुअल रेंट बेटा थ्री मंथ्स मकान वैकेंट रहा है, पहले पूरे साल का किराया देख लो, पूरे साल का किराया एक बीस बनेगा, उसमें से तीन महीने का मैं माइनस कर रहा हूँ, तीन महीने का माइनस कर दिया, पूरे साल का किराया एक बीस बनता है और उसमें से तीन महीने खाली रहा, तीन महीने बेटा मकान खाली रहा तो तीन महीने का माइनस कर दो, तो तीन महीने का माइनस करके बेटा नाइन मंथ्स का रेंट कितना आ जाएगा, नब्बे हज़ार। ठीक है, अब सुनो यहाँ पे, यहाँ पे बेटा मुझे एक बात बताओ, एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है या ज़्यादा है? एक्चुअल रेंट बेटा एक्सपेक्टेड रेंट से यहाँ कम है। ठीक है, एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है, और अब उसके पीछे उसका रीज़न ढूंढो, रीज़न क्या है, रीज़न वैकेंसी है या नॉट ड्यू टू वैकेंसी है, इसको कैसे देखना है। देखो एक्चुअल रेंट बेटा एक्सपेक्टेड रेंट से कम है, ठीक है, और उसका कारण है मकान का वैकेंट रहना। सपोज करो, अपने मन के अंदर कल्पना करो, सपोज करो वो मकान वैकेंट ना होता, यदि वो मकान वैकेंट ना होता तीन महीने, पूरा साल किराए पे होता तो किराया कितना होता, नब्बे हजार की बजाय बेटा कितना किराया होता, एक बीस। और अब चेक करो कि क्या एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से तब भी कम होता, अब तो कम है ही, एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है, बट क्या अगर पूरा साल मकान किराए पर होता, हाँ जी बेटा, क्या तब भी एक्चुअल रेंट, हाँ तब तो एक्चुअल रेंट ज़्यादा हो जाता, यानी कि ये सिचुएशन चेंज हो जाती। हाँ जी बेटा, एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है, ध्यान से सुनो, और उसका कारण, कारण बेटा क्या है, मकान का वैकेंट रहना। अगर मकान खाली ना होता तीन महीने तो उस केस में ये, ये situation actual rent less than expected rent ये ना होती, फिर बेटा क्या होता, उस केस में ये हो जाता एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से ज़्यादा हो जाता, यानी कि ये सिचुएशन रिवर्स हो जाती। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, रीज़न क्या है, एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है और उसका कारण क्या है, वैकेंसी की वजह से ऐसा हो रहा है। हाँ जी बेटा, मकान के खाली रहने की वजह से ये कम आ रहा है, अदरवाइज ये कम ना आता, अदरवाइज कौन सा ज-, अ, बेटा उस केस में एक्चुअल रेंट ज़्यादा मिलता। तो ऐसी सिचुएशन में, ऐसी सिचुएशन में जो Gross Annual Value है वो एक्चुअल रेंट को ही माना जाएगा।
और एक्चुअल रेंट बेटा है हमारा नब्बे हज़ार। लो जी, हाँ, नब्बे हज़ार बेटा आंसर Gross Annual Value. ठीक है जी। तो आपको ये देखना है कि रीज़न क्या है। तो यहाँ पे साफ पता लग रहा है रीज़न वैकेंसी है। अगर मकान खाली ना होता बेटा तो उस केस में एक्चुअल रेंट ज़्यादा बनता एक्सपेक्टेड रेंट से। ठीक है, ये सिचुएशन बताओ क्लियर है बेटा सभी को? हाँ जी बेटा बताइए। चलो जी बहुत अच्छी बात है। हाँ जी बेटा अब आ जाओ केस नंबर थर्ड पे। हाँ जी बेटा थर्ड केस में ले रहा हूँ। हाँ जी बेटा case number third, case number third में बेटा देखिए, केस नंबर थर्ड में मुझे बताओ, पहले तो मैं एक्सपेक्टेड रेंट लिख लूँ। एक्सपेक्टेड रेंट तो बेटा वन लाख ही है। Actual rent, actual rent of let out period, मकान बेटा देखो सात, इस सिचुएशन में किराया चेंज कर दिया सात हज़ार पर मंथ, और मकान कितने महीने खाली है, तीन महीने। तो कैसे करेंगे देखो, पहले तो पूरे साल का किराया निकालो। पूरे साल का किराया बेटा एट्टी फोर थाउजेंड बनेगा, और उसमें से तीन महीने का माइनस कर दो, तीन महीने का इक्कीस हज़ार रुपये माइनस कर देते हैं तो तिरसठ हज़ार आ गया। अब इस सिचुएशन में देखो, हाँ जी बेटा, इस सिचुएशन में इन दोनों की तुलना करो और कौन सा कम है, एक्चुअल रेंट कम है एक्सपेक्टेड रेंट से। फिर से वही सिचुएशन आ रही है, एक्चुअल रेंट एक्सपेक्टेड रेंट से कम है। अब उसके पीछे कारण देखो, क्या कारण वैकेंसी है या वैसे, वैसे भी कम आता। अगर मान लेते हैं पूरा साल मकान, हाँ जी बेटा, अगर पूरा साल मकान किराए पर होता तब भी तो एक्चुअल रेंट ही कम आ रहा है। हाँ जी बेटा, तो यहाँ पे कारण क्या है सुनो, यहाँ पे कारण बेटा क्या है, नॉट ड्यू टू वैकेंसी। दो रीजन बताए थे, एक तो बताया था ड्यू टू वैकेंसी, एक ड्यू टू अदर फैक्टर्स। यहाँ पे बेटा एक्चुअल रेंट जो एक्सपेक्टेड रेंट से कम है उसका कारण वैकेंसी नहीं है, ठीक है, मकान के खाली रहने की वजह से नहीं है ऐसा, क्योंकि अगर मकान खाली ना भी होता, पूरा साल मकान किराए पर दिया होता तो भी बेटा एक्चुअल रेंट ही कम है। देखो इन दोनों को देख लो, एक्चुअल रेंट चौरासी हज़ार और एक लाख को देख लो तो भी बेटा यही कम बनता। तो यहाँ पे नॉट ड्यू टू वैकेंसी, हाँ जी वेरी गुड। तो आपने क्या करना है इस सिचुएशन में, मैं लिख देता हूँ रीज़न क्या है, नॉट ड्यू टू वैकेंसी। तो यहाँ पे बेटा Gross Annual Value बताओ क्या लेंगे, यहाँ पे मैंने चार्ट में लिखवाया Gross Annual Value क्या लेंगे, एक्सपेक्टेड रेंट। एक्सपेक्टेड रेंट को Gross Annual Value माना जाएगा, और एक्सपेक्टेड रेंट बेटा वो कितना है, वन लाख, ये रहा जी, लो बेटा वन लाख, ये हमारा आंसर आ गया।
हाँ जी बेटा बताइए, क्लियर है यहाँ तक? लो बेटा आज के लिए सफिशिएंट है, क्लास भी वैसे फोर मिनट्स की रह गई है। बताओ बेटा। एक बार सभी बच्चे अपने कैमरे ऑन करो, मैं देखना चाहता हूँ कौन कौन बच्चे लगाते हैं मुझे आपके। हाँ जी बेटा, क्लास को हम बंद करते हैं।